हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपकी रूपाली मैम और आज हम पढ़ रहे हैं, देखो बेटा, एक छोटा सा आपका क्लास नाइन्थ का टॉपिक atoms and molecules में से कि आपके पास आपके एटम में इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होती है, आपका K L M N basically होता क्या है, ये आपके पास आपके एटम में क्या चीज़ है और किस चीज़ के बारे में आपको किस चीज़ के बारे में आपको इंफॉर्मेशन देता है, राइट। ये जो आपके पास K L M N shell होते हैं बेटा आपके एटम में, ये आपको बेसिकली किस चीज़ के बारे में बताते हैं? ये बताते हैं आपको आपके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में, राइट। किसके बारे में बता, बताते हैं बेटा? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में। तो मुझे बताइए फिर जल्दी से कि आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? What is your electronic configuration? हाँ जी बेटा, जल्दी से सारे आ जाइए, जल्दी से। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा, बड़ा ही आपके पास अच्छा वाला टॉपिक सीखेंगे। हेलो लवकुश, कैसे हो बेटा आप? हाँ जी, जल्दी से। हाँ जी स्टूडेंट्स, बढ़िया से बेटा टॉपिक सीखेंगे। हेलो शेरी, हाँ जी जल्दी से आ जाइए। हाँ जी बेटा, तो देखिए हम आज पढ़ रहे हैं that what is your electronic configuration, क्या होती है आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बेटा आपको किस चीज़ के बारे में बताती है? ये बेसिकली आपको बताती है, ये आपको बताती है अबाउट अरेंजमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। आपके एटम में आपके इलेक्ट्रॉन का अरेंजमेंट कैसा है उसके बारे में आपको आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताती है। किसी भी एटम में आप इलेक्ट्रॉन्स को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हो, अगर हम एक जर्नल कॉन्सेप्ट देखें कि बेसिकली किसी एटम में आप इलेक्ट्रॉन्स को फिल कैसे करते हो, आपको कैसे पता है कि कितने इलेक्ट्रॉन कहाँ रखने हैं, राइट। तो इस कॉन्सेप्ट को एक बड़े ही इंटरेस्टिंग वे से आज सीखेंगे, पढ़ेंगे। हाँ जी, तो लवकुश आपका क्या डाउट है बेटा? हाँ, बोल सकते हैं कि एलिमेंट का जो एटॉमिक नंबर है बेसिकली वो आपको किस चीज़ के बारे में बताता है कि किसी एलिमेंट में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, राइट। तो उन्हीं इलेक्ट्रॉन्स की अरेंजमेंट को आप क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, राइट। वही हम सीख रहे हैं आज।
हाँ जी, तो देखिए यहाँ पर आपके पास एक छोटी सी एग्जाम्पल के साथ हम शुरू करेंगे। लेट्स सपोज कि आपके आपके एरिया में, आपके टाउन में एक स्टेज शो हो रहा है। क्या हो रहा है? एक स्टेज शो हो रहा है, आप बोल सकते हैं कोई कॉन्सर्ट हो रहा है, कोई स्टैंड अप कॉमेडी हो रही है, कोई भी स्टेज शो हो रहा है। तो देखिए आपका चल रहा है स्टेज शो, ठीक है। स्टेज शो में आपको पता है कि आपके पास ऐसे प्रॉपर रोज होती है ना, प्रॉपर रोज होते हैं। तो देखिए मैंने क्या की, यहाँ पर आपके पास तीन रोज बना दी। हाँ जी आर्यन बताइए। हाँ जी, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून बेटा, जल्दी से आ जाइए। हाँ जी, तो मैं आपको बता रही थी एक स्टेज शो है और एक स्टेज शो पर हमने क्या किया, इस तरह से आपके पास तीन रोज बना दी। This is your row number one, this is your row number two and this is your row number three. ये जो रो है ना बेटा, ये आपके पास जो सबसे पहली रो है ये है आपके पास वीवीआईपीज के लिए, मतलब जो बहुत स्पेशल गेस्ट होते हैं उनके लिए। फिर उसके बाद आपके पास एक रो है, वो है वीआईपीज के लिए। फिर उसके बाद जो आपकी रो है वो किसके लिए है, आपके कॉमन पीपल के लिए, मतलब जो आपके लिए है, राइट। तो जैसे आपके पास रोज है, जैसे आपके पास इन रोज का मैंने छोटा सा डिस्क्रिप्शन दिया है, उसी अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या है, सिटिंग अरेंजमेंट है। तो देखिए अगर आपके पास पहली रो में V I V V V I Ps बैठेंगे, है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन बैठेंगे, तो वहाँ पर आपके पास बढ़िया सी चेयर्स होनी चाहिए। तो लीजिए हमने बहुत बढ़िया सी यहाँ पर चेयर्स लगा दी हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपकी सेकेंड रो में कौन बैठ रहा है, वीआईपी बैठ रहा है आपकी सेकेंड रो में, तो वहाँ पर भी हमने बढ़िया सी चेयर लगा दी है। नो डाउट वीवीआईपी वाली चेयर ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन वीआईपी वाली चेयर्स भी ठीक है, राइट। फिर हमने क्या किया, कॉमन पीपल के लिए चेयर्स लगा दी, राइट, कॉमन पीपल के लिए चेयर्स लगा दी। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, स्टेज शो चलना है। स्टेज शो शुरू होने से पहले, हाँ जी हाँ जी, स्टेज शो शुरू होने से पहले यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर लोग आएंगे, बैठेंगे आराम से, राइट। तो क्या करेंगे हम, यहाँ पर अरेंजमेंट कर देंगे। सबसे पहले वीवीआईपीज बैठ चुके हैं, फिर आपके वीआईपीज बैठ चुके हैं और फिर आपके पास आपके कॉमन पीपल बैठ चुके हैं। हेलो भावना, कैसे हो आप बेटा? हाँ जी, तो देखिए हम क्या सीख रहे हैं कि आपके पास किसी एटम में इलेक्ट्रॉन्स को आप कैसे अरेंज कर सकते हैं, राइट। अब देखिए, अब देखिए ये है आप, ये हैं आप, ठीक है, और यहाँ पर आप बैठे हैं। अब आपको ना आपके किसी फ्रेंड का कॉल आया और वो आपसे पूछ रहा है कहाँ हो, तो आप बताओगे कहाँ हो? आप बताओगे कि यार इस एरिया में ना स्टेज शो हो रहा है, मैं वहाँ पर हूँ, है ना। फिर वो पूछेंगे कि आप कहाँ पर हो, मतलब उस स्टेज शो में अगर मैं आपसे मिलने आऊँ तो मैं आपको कहाँ पर ढूंढूंगा। तो आप उसको एग्जैक्टली बताओगे कि इस स्टेज शो में मेरे पास तीन रोज हैं। सबसे पहली रो है वीवीआईपीज़ की, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन्स की। फिर उसके बाद सेकंड रो है वीआईपीज़ की, वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन की। उस रो में मैं बैठी हूँ और उस रो में भी, उस रो में भी कौन से चेयर नंबर के ऊपर बैठे हो वो आप उसको बताओगे, राइट। वही आपके पास बेटा एटम्स में होता है, वही आपके पास आपके एटम्स में होता है। देखो जैसे अगर मैं बात करूँ, ये है आपका स्टेज शो, मतलब ये है बेटा आपका न्यूक्लियस। आपके एटम के बीच में जो न्यूक्लियस होता है, जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स वहां पर प्रेजेंट है, राइट। अब देखो आपके पास जो आप स्टेज शो देखने गए हो, है ना, वहां पर आप जाकर अपने अरेंजमेंट के आप बैठे वहां पर चेयर्स पर, आप क्यों बैठे, वहां पर सेंटर ऑफ अट्रैक्शन क्या है, ये स्टेज शो। वैसे ही एटम में इलेक्ट्रॉन्स वहां पर क्यों प्रेजेंट होते हैं, बिकॉज ऑफ न्यूक्लियस, राइट। तो देखिए ये आपका है बेटा न्यूक्लियस और उसके आसपास है आपके पास, जैसे जैसे आपके स्टेज शो में रोज थी वैसे ही यहाँ पर क्या है, शेल है। क्या है बेटा, शेल है। और जैसे हर रो में बैठने के लिए आपके लिए एक प्रॉपर चेयर अरेंज की गई थी, वैसे ही वैसे ही हर एटम में आपके पास इलेक्ट्रॉन्स को अरेंज करने के लिए प्रॉपर यहाँ पर क्या होती है, प्रॉपर यहाँ पर आपके पास अरेंजमेंट्स की जाती हैं, प्रॉपर यहाँ पर स्पेस होती है। हर इलेक्ट्रॉन के लिए एक प्रॉपर यहाँ पर आप बोल सकते हैं चेयर होती है, राइट। हाँ जी, तो देखिए सबसे पहला, जो सबसे पहला बेटा आपके पास शेल है, जो सबसे पहला आपके पास शेल है उसमें आपके पास दो चेयर्स है। आपके एटम में भी बेटा जो आपका पहला शेल होता है उसमें दो ही स्पेसेस होती हैं। फिर आपके पास आपका जो सेकंड शेल है बेटा उसमें कितनी चेयर्स हैं, काउंट कीजिए कितनी चेयर्स हैं। देखो one two three four five six seven eight. तो आपके सेकंड शेल में बेटा, सेकंड शेल में आपके पास कितनी चेयर्स होती हैं, सेकंड शेल में आपके पास, आपके सेकंड शेल में एटम के होते हैं एट स्पेसेस। और आपका जो थर्ड शेल है उसमें होती हैं आपके पास एटीन स्पेसेस। अब मुझे ये कैसे पता कि पहले में दो होंगे, फिर मेरे पास आठ होंगे, फिर मेरे पास अठारह होंगे, आपको कैसे पता मैम ये?
तो ये जानने के लिए, ये जानने के लिए आपके पास एक जर्नल फॉर्मूला होता है बेटा कि अगर आपके पास पहला शेल है तो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दूसरा शेल है तो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तीसरा शेल है तो कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, राइट। तो इस तरह से आपके पास एक फॉर्मूला होता है आपके इलेक्ट्रॉन्स को जानने का, that number of electrons, number of electrons present in nth shell. कोई भी एक शेल है, जैसे शेल वन है, शेल टू है, शेल थ्री है, उसके लिए बेटा एक फॉर्मूला होता है that is two N square. क्या होता है बेटा? Two N square. Very good Lavkush, क्या होता है बेटा? Two N square. Ram Ram Kuldeep बेटा, कैसे हो आप? हाँ जी, तो देखिए ये आपके पास क्या होता है आपका फॉर्मूला, जिससे आपको पता चलता है कि कौन से शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। एक और बात, एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो अगर आप जैसे लेट से आप शो अटेंड करने गए हो, है ना, सबसे पहले आप कहाँ जाके बैठोगे? अगर आपके पास आपको ऑप्शन दिया जाए कि ये पहली रो है, दूसरी है, तीसरी है, तो सबसे पहले आप कहाँ भागोगे? ऑब्वियसली जो very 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 important person वाली रो है, सबसे बढ़िया रो है, सबसे बढ़िया चेयर्स है, वहाँ जाके बैठोगे ना। वैसे ही एटम में होता है, वैसे ही बेटा एटम में होता है। सबसे पहले, सबसे पहले आपके पास आपके इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर बैठेंगे, यहाँ पर आकर वो प्लेस होंगे। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर आएंगे, फिर आपके पास आपके इलेक्ट्रॉन्स सेकंड शेल में मूव करेंगे, फिर आपके पास बेटा आपके इलेक्ट्रॉन सेकंड शेल में मूव करेंगे। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर एक स्पेस खाली है और आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो थर्ड शेल में चला जाएगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा, ऐसा बेटा कभी भी नहीं होगा। आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ नहीं आएगा, आपका इलेक्ट्रॉन पहले इस शेल को फिल करेगा, फिर आपके पास आपके नेक्स्ट शेल में मूव करेगा। समझ में आया आपको? पहले फर्स्ट शेल फिल होगा, फिर सेकंड शेल फिल होगा, फिर थर्ड शेल फिल होगा। जैसे यहाँ पर हमने रोज को नाम दिया ना, very very important person, very important person row और कॉमन पीपल रो, वैसे ही आपके एटम में भी, आपके एटम में भी हर शेल को एक नाम दिया जाता है। के से इस नाम को शुरू किया जाता है और अल्फाबेटिकली सबसे पहले, सबसे पहले आएगा बेटा के शेल, ठीक है, जिसमें आपके पास यहाँ पर दो सीट्स हैं। फिर आएगा आपके पास L शेल, जिसमें आपके पास एट सीट्स हैं। फिर आपके पास आएगा एम शेल, जिसमें आपके पास एटीन सीट्स हैं। क्या है बेटा? एटीन सीट्स हैं।
तो देखिए आपके पास अगर मैं बात करूं यहाँ पर ये फॉर्मूला यूज करके हम कैसे निकालेंगे इस चीज़ को बेटा अब हम सीखेंगे। देखिए इस चीज़ को हम सीखेंगे। यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ, जैसे अगर मेरे पास एन वन है तो देखिए number of electrons, number of electrons in your first shell that is your K। आप कैसे निकालोगे? Two n square, two into one square, तो यहाँ पर क्या आएगा? टू आएगा, राइट। अब देखिए अगर एन टू है तो number of electrons in your second shell, second shell जिसको आप एन L बोलते हो, तो यहाँ पर क्या आएगा? Two n square, two into two square, तो यहाँ पर देखो एट सीट्स हैं। तो यही तो मैंने बोला कि पहले दो सीट्स हैं फिर आपके पास एट सीट्स हैं। N is equals to three बेटा, number of electrons in your third shell, right. तो देखिए यहाँ पर आपका थर्ड शेल है, M शेल है, तो यहाँ पर आपके पास टू इंटू थ्री स्क्वायर, यहाँ पर क्या आ जाएंगी? एटीन सीट्स। ऐसे ही अगर मैं आपको बोलूँ कि अगर n is equals to five हो तो जल्दी से मुझे बताइए कि आपका जो फिफ्थ शेल है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। आएगा आर्यन बेटा, क्विज भी आएगा। पहले मुझे इस क्वेश्चन में बताइए कि आपके पास फिफ्थ शेल में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जल्दी से बेटा बताइए। हाँ जी, हाँ जी बेटा, जल्दी से बताइए कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे। Two into n square, two into five square, और यहाँ पर कितना, वेरी गुड लवकुश, कितना आएगा बेटा? फिफ्टी, फिफ्टी इलेक्ट्रॉन्स होंगे। इस तरह से आप इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर काउंट कर सकते हैं, राइट। अब देखो जैसे अगर मैं आपको बोलूँ, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि मेरे पास ये एटम, यहाँ पर कोई भी पर्टिकुलर एटम है, हाइड्रोजन से स्टार्ट करते हैं। पहला है हाइड्रोजन, फिर है हीलियम, फिर है लिथियम, उसके बाद कौन सा होता है? लिथियम के बाद कौन सा होगा? हाँ जी सावित्री, हाँ जी टॉम, बिल्कुल सही बेटा, फिफ्टी इलेक्ट्रॉन्स आएंगे आपके पास। तो बताइए बेटा, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, उसके बाद कौन सा आएगा? उसके बाद बेटा कौन सा आएगा? यहाँ पर आएगा बेरिलियम, बोरोन, राइट। उसके बाद carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, right. इस तरह से आप इनको लिख सकते हैं, इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, राइट। तो देखिए फिर यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉन्स कैसे फिल करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन आएगा, आपको पता है यहाँ टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने आ सकते हैं, दो, यहाँ एट, यहाँ एटीन और यहाँ two n square, two into two square, sorry four square, तो यहाँ पर कितने आएंगे? 32 इलेक्ट्रॉन्स। एक इलेक्ट्रॉन आया, फिर आप में एक और ऐड हो गया हीलियम में दो, ठीक है। अब लिथियम में कितने होते हैं? तीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं बेटा? तीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं यहाँ पर, तो दो यहाँ पर आएंगे। अब तीसरे के बैठने के लिए हमें पता है यहाँ पर चेयर नहीं है, तो उसको क्या करना पड़ेगा? नेक्स्ट शेल में मूव करना पड़ेगा और एक इलेक्ट्रॉन कहाँ आएगा? यहाँ पर आएगा, राइट। हाँ जी। और ऐसे ही देखो बेरिलियम के केस में पहले दो इलेक्ट्रॉन यहाँ आएंगे, फिर उसके बाद आपका एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गया था, एक और ऐड हो जाएगा, राइट। बोरोन के केस में आपके पास पांच होता है उसका एटॉमिक नंबर बेटा, तो यहाँ दो, यहाँ तीन, यहाँ दो, यहाँ चार, राइट। एक इलेक्ट्रॉन और फिल हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन और फिल हो जाएगा, फिर इस केस में आपके पास एक इलेक्ट्रॉन और फिल हो जाएगा और इस केस में एक इलेक्ट्रॉन और फिल हो जाएगा, राइट। इस तरह से आप इसको लिख सकते हो। समझ में आया ना? आगे वाले एलिमेंट्स को भी आप ऐसे ही लिख सकते हो। हीलियम आपका इसके बाद आएगा नियॉन, नियॉन के केस में टू एट हो जाएगा, राइट। अब देखो अगर मैं सोडियम की बात करूं बेटा, यहाँ पर अगर मैं बात करूं यहाँ पर सोडियम की, हाँ जी, अगर मैं बेटा यहाँ पर बात करूं आपके सोडियम की, एन ए की, देखो नियॉन तक हमारा, हाँ जी नियॉन हमारा रह गया था, तो देखिए यहाँ पर दो आएंगे और यहाँ पर एट आएंगे। यहाँ पर देखो अब इलेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो दो यहाँ आ जाएंगे, उसके बाद आठ यहाँ आ जाएंगे। अब आठ इलेक्ट्रॉन्स से ज़्यादा यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स नहीं आ सकते, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स के लिए वहाँ पर आठ चेयर्स ही हैं, तो नाइन्थ इलेक्ट्रॉन को बैठने के लिए नेक्स्ट शेल में मूव करना पड़ेगा, राइट। तो फिर क्या आ जाएगा? टू एट वन। वैसे ही अगर मैग्नीशियम का आप लिखना चाहो टू एट टू, तो इस तरह से आप इनको लिख सकते हो, राइट। हाँ जी, वेरी गुड। तो देखिए बेटा क्विज क्वेश्चन आया है, जल्दी से बताइए। अभी ये फॉर्मूला हमने पढ़ा है, the total number of electrons in the principal shell is designated by the expression A B C D. क्या आंसर आएगा बेटा? हाँ जी जल्दी से बताइए बेटा, ए बी सी डी क्या आंसर आएगा आपका? अभी पढ़ के आए हो ना आप? हाँ जी बताइए। तो देखो बेटा इसका आंसर क्या आएगा, अभी इसका आंसर आपने देखा, इसका आंसर आएगा D, that is two N square. Very good बेटा, वेरी गुड। हाँ जी, तो देखिए बेटा यहाँ पर आपके लिए आया है, Doubtnut लेकर आया है स्कॉलरशिप टेस्ट सिक्स टू टेंथ के लिए, ट्वेंटी सेवन जून को बेटा ये टेस्ट होगा और यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप जो है वो अप टू फिफ्टी लैक्स तक लग सकती है। तो ज़रूर ये टेस्ट दीजिए, रजिस्टर कीजिए अभी और अपना स्कॉलरशिप को जीतने का मौका पाइए।
और आपके पास आपका Doubtnut ऐप बेटा क्लास नाइन्थ के लिए इंग्लिश मीडियम वीआईपी कोर्स लेकर आया है, जिस कोर्स में वो आपको सारी रिकॉर्डेड क्लासेस देंगे, होमवर्क देंगे, टेस्ट देंगे और सारा स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करेंगे। बढ़िया सा कोर्स है, बढ़िया से टीचर्स हैं, बहुत अच्छी टीम है, बहुत बढ़िया से वो आपको पढ़ाएंगे। और देखिए ये इनके ही पढ़ाए हुए बच्चे हैं जो इतना इतना अच्छा रिजल्ट लेकर आए हैं, इतना बढ़िया स्कोर कर रहे हैं। तो आप भी यहाँ से पढ़िए, अपने डाउट्स को क्लियर कीजिए, आपके डाउट की फ़ोटो को यहाँ पर क्या कीजिए, अपलोड कीजिए और उसका सॉल्यूशन पाइए। अगर उसमें फिर भी दिक्कत है तो कमेंट कीजिए, राइट। और अगर आपको और भी कोई डाउट है इस कोर्स के बारे में तो बेटा इस नंबर के ऊपर कॉल कीजिए, राइट। तो जल्दी से मुझे बताइए, जल्दी से, क्या आप class ninth board VIP course को ज्वाइन करना चाहेंगे? हाँ जी बेटा, जल्दी से। Very good Aryan, very good Lavkush, बिल्कुल सही है आपका। हाँ जी बताइए, क्लास नाइन्थ वीआईपी कोर्स बेटा आप ज्वाइन करना चाहेंगे? बताइए बेटा।